जय भारत दोस्तों, क्लास टेंथ के सोशल साइंस के अंतर्गत आने वाली बुक हमारी अर्थव्यवस्था का पहला चैप्टर arthavyavastha evan isake vikaas ka itihaas के बारे में हम पढ़ रहे हैं और आज के इस चैप्टर में हम नाइन्थ पार्ट को आगे बढ़ाएंगे। पिछले पार्ट में हम लोगों ने आर्थिक आधारभूत संरचना या आंतरिक संरचना से आप क्या समझते हैं इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल से अध्ययन किया था। इस चैप्टर में यानी कि इस चैप्टर के अगले पार्ट यानी कि आज जो हम लोगों ने आज हम लोग जो स्टडी कर रहे हैं उसमें हम अगले पार्ट के बारे में जानेंगे और वो अगला पार्ट यानी कि अगला टॉपिक है हमारा आर्थिक आधारभूत संरचना या आर्थिक आंतरिक संरचना के महत्व। आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे हेडिंग भी लिखा हुआ है कि आधारभूत संरचना या आंतरिक संरचना का महत्व क्या है। तो आइए हम एक नज़र डालते हैं, फिर हम इसको समझते हैं। किसी भी देश या राज्य की आधारभूत संरचना या आंतरिक संरचना उस देश या राज्य के आर्थिक विकास का प्रमुख आधार होता है। अब मुझे बताइए दोस्तों, अगर आपको एक मकान बनाना है तो सबसे पहले आपको आधार बनाना पड़ेगा, फाउंडेशन बनाना पड़ेगा और फाउंडेशन आपकी घर की जितनी ज़्यादा मजबूत होगी उतना ही ज़्यादा आपके मकान मजबूत बनेंगे, अच्छे बनेंगे। उसी तरह से अगर आप आगे कंपटीशन की तैयारी करने वाले हैं, आगे कोई भी बड़ा कंपटीशन की तैयारी या किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करने वाले हैं, तो उसके लिए आपका बेसिक स्ट्रांग होना है, आपका फाउंडेशन, आपका आधार क्या होता है, मजबूत होता है। और हमारा फाउंडेशन आधार फिफ्थ क्लास से लेकर के टेंथ क्लास को माना जाता है, यानी कि इस बीच में जो भी टॉपिक्स आप पढ़ते हैं उसको अगर आपने बेहतरीन ढंग से पढ़ा है तो आपका आधार मजबूत है, स्ट्रांग है, आपका फाउंडेशन, आपका बेस क्या है, स्ट्रांग है, तो आगे आपको तैयारी करने में और ज़्यादा क्या मिलेगी, सपोर्ट मिलेगी और आपकी तैयारी और ही ज़्यादा मजबूत होगी। तो उसी तरह से किसी देश या राज्य की अर्थव्यवस्था को अगर मजबूत बनाना है तो सबसे पहले उसके आर्थिक संरचना, आर्थिक आधारभूत संरचना या आर्थिक संरचना को हमको मजबूत बनाना पड़ेगा। तो उसका इंपॉर्टेंस होगा कि नहीं होगा? जिस तरह से घर के लिए फाउंडेशन इंपॉर्टेंस है, फाउंडेशन का अपना एक इंपॉर्टेंट है, उसके आधार का एक अपना इंपॉर्टेंट है, उसी तरह से अर्थव्यवस्था को अगर आप मजबूत बनाना है तो आपको आधारभूत संरचना या उसकी आंतरिक संरचना को मजबूत बनाना पड़ेगा। और हम लोगों ने पिछले क्लास में पढ़ा था कि आधारभूत संरचना या आंतरिक संरचना दो होती हैं, सामाजिक और आर्थिक। सामाजिक और आर्थिक। सामाजिक में हम लोगों ने क्या क्या देखा था? सामाजिक में हम लोगों ने देखा था शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रशिक्षण एवं शोध, ये सारे टॉपिक्स जो थे वो समाज के, सामाजिक संरचना के अंतर्गत आते थे। और आर्थिक संरचना में हम लोगों ने देखा था कि अगर किसी भी, आ, किसी भी आर्थिक क्रिया को अगर बिजनेस, आ, पैसे की सपोर्ट मिल जाती है, यातायात, संचार और भी उसमें हम लोगों ने देखा था। इस इसमें भी हम इसको डिटेल के बारे, इस, इसके बारे में भी और डिटेल्स में जानेंगे। तो क्या है, तो हम लोग देखा कि किसी देश या राज्य की आर्थिक आधारभूत संरचना या आर्थिक संरचना उस देश या राज्य के आर्थिक विकास का प्रमुख आधार होता है। आंतरिक संरचना जितना ही सुदृढ़ और मजबूत होगा, जितना ही सुदृढ़ और विकसित होगा, वह देश या राज्य उतना ही ज्यादा क्या होगा, आर्थिक दृष्टिकोण से मजबूत होगा।
किसी देश की शिक्षा व्यवस्था जितनी अच्छी होगी, स्वास्थ्य व्यवस्था जितनी अच्छी होगी, परिवहन जितना अच्छा होगा, संचार जितना अच्छा होगा, उसकी वित्तीय संस्थाएं जितनी ज़्यादा अच्छी होंगी, वो देश निश्चित रूप से अर्थव्यवस्था में उतना ही ज़्यादा मजबूत होगा। अगर किसी राज्य को आपको आर्थिक दृष्टिकोण से मजबूत बनाना है तो वहाँ पे सबसे पहले आपको स्वास्थ्य, शिक्षा, सड़कें, परिवहन, संचार व्यवस्था को क्या कर दो, आप मजबूत बना दो। आपने मान लिया फैक्ट्री खोल दी, अब उस फैक्ट्री को चलाने के लिए बिजली ही नहीं है, उस फैक्ट्री से उत्पादित सामानों को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने के लिए सड़क ही नहीं है, परिवहन व्यवस्था ही नहीं है, आपके उस क्षेत्र में काम करने वाले लोग शिक्षित ही नहीं है, प्रशिक्षित ही नहीं है, तो क्या आप अर्थव्यवस्था को मजबूत बना पाएंगे? क्या आपकी प्रोडक्शन की जो कैपेसिटी होगी वो बढ़ पाएगी? नहीं बढ़ पाएगी। आपका ह्यूमन पावर नहीं बढ़ पाएगा, आप जो भी पैसा लगाएंगे वो सब व्यर्थ चला जाएगा आपका। तो वो चीज़ें यानी कि सामाजिक और आर्थिक संरचना के आने वाली जितनी भी चीज़ें हैं वो अगर मजबूत बनेगी तो निश्चित रूप से अर्थव्यवस्था भी क्या होगा आपका, इंक्रीज होगा। तो आप देख सकते हैं, तो उतनी ज़्यादा जितनी सुदृढ़ और विकसित होगा वो देश या राज्य उतना ही क्या होगा, आर्थिक दृष्टिकोण से मजबूत होगा। किसी भी अर्थव्यवस्था की आधारभूत संरचना दो प्रकार की होती है, जो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, सामाजिक एवं आर्थिक। इसके अंतर्गत क्या क्या आ जाते हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, सड़क, परिवहन, संचार, बैंकिंग आदि सभी ये सामाजिक और आर्थिक संरचना के अंतर्गत आते हैं। और इन दोनों के बारे में अलग अलग करके हम लोगों ने पिछले टॉपिक में हम लोगों ने पढ़ाई स्टडी कर लिया है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आधारभूत संरचना जितना अधिक विकसित होगा, किसी देश की आधारभूत या आंतरिक संरचना जितना अधिक विकसित होगा, वह देश या राज्य आर्थिक रूप से उतनी ही ज़्यादा मजबूत और विकसित होगी। अब मैंने यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, ये एक ज़मीन है, एक भूमि है। जैसे आप घर बनाते हैं तो भूमि के अंदर क्या करते हैं, नींव डालते हैं। मैंने दो पिलर अंदर बनाए हैं, एक पिलर है सामाजिक की, दूसरा पिलर है आर्थिक की। एक हो गया सामाजिक संरचना, दूसरा हो गया आर्थिक संरचना। अब ये पिलर जितना मजबूत होगा, ऊपर का मकान यानी कि अर्थव्यवस्था का घर यानी कि अर्थव्यवस्था उतना ही ज़्यादा क्या होगा, स्ट्रांग होगा। तो आप इस प्रकार से आर्थिक आधारभूत संरचना या आर्थिक संरचना का अर्थव्यवस्था में कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान है, कितना ज़्यादा महत्व है, स्पष्ट रूप से इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा इस नोट्स का, आप इसे नोट डाउन करके आप अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दबा दीजिए, हमें सपोर्ट मिलेगा और, और हम और भी ज़्यादा मोटिवेट होकर के इस तरह के छोटे-छोटे और आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न लाते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।